नमस्कार, मैं हूं नीतू शम्मी राठौर। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे इस बेहद विशेष कार्यक्रम में, जिसमें हम उच्च शिक्षा के विभिन्न आयामों पर चर्चा करते हैं। और आज हम जहां पर मौजूद हैं, मैं बता दूं कि आज हम मौजूद हैं Royal Public Senior Secondary School Wazirpur Gurugram. इस विद्यालय की बहुत खासियत जो है, जो मोटो है, वो आपको बता दूं, girls safety and quality education, ये इस स्कूल का मोटो है। बहुत सारी यहाँ पर अचीवमेंट्स भी हैं जिनको मैं बहुत शॉर्ट में फ़िलहाल आपको बता देती हूँ। ये 2010 तक कॉमर्स स्कूल के नाम से जाना जाता था, क्योंकि बहुत सारे बैंक मैनेजर्स इस स्कूल ने दिए हैं, बहुत सारे सीनियर्स यहाँ पर सीएस दिए हैं, बहुत सारी एमबीए प्लेसमेंट स्कूल से हुई हैं। 2010 के बाद फिर ये साइंस फील्ड में आए और इसी स्कूल से बहुत सारे यहाँ के जो स्टूडेंट्स हैं वो डॉक्टर्स बने हैं, आईआईटी प्लेसमेंट हुए हैं। और साथ ही साथ ऐसा नहीं है सिर्फ पढ़ाई पर ही ये लोग फोकस करते हैं, स्पोर्ट्स में भी छात्रों को बहुत ज़्यादा वो एनकरेज करते हैं। और इसी का नतीजा है कि राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर यहाँ के बहुत सारे जो छात्र हैं वो स्कूल को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो यहाँ पर सारे बच्चे हमारे यहाँ पर मौजूद हैं, सभी के लिए ज़ोरदार तालियाँ। तो सबसे पहले उन सभी का परिचय आपको करा देती हूँ। अपने राइट से मैं शुरू करूँ तो doctor Vijay Singh Chauhan, director and principal of this school. मेरे साथ बैठी हैं miss Ketaki Kaushik, subject expert commerce. On my left doctor Shri Krishna, counselling psychologist. Mrs Kalpana Chauhan, vice principal of this school. Doctor Rekha Yadav, subject expert humanities. Mrs Neelam, subject expert science. सबसे पहले मैं विजय सर से बात करना चाहूँगी। सर, आप कुछ इस बारे में ज्ञान दें हमारे बच्चों को।
जैसे कि मैडम आपने बताया, 2002 से ये रॉयल पब्लिक स्कूल ग्रामीण क्षेत्र में शुरू हुआ था। उस समय ग्रामीण क्षेत्र था और ये वजीरपुर छोटा सा गांव हुआ करता और उस गांव में ये इंग्लिश मीडियम का स्कूल खुला था और बच्चे आसपास से आए भी। इसके साथ साथ 2005 में गुड़गांव शहर से स्टूडेंट्स यहाँ आने शुरू हुए, लोगों का भी इंटरेस्ट बढ़ा और फिर 2007, 8, 9 में स्कूल ने स्टेट लेवल पर Royal public school champion रहा फुटबॉल का। और फिर जैसे आप बता रहे थे 2010 तक ये कॉमर्स का स्कूल था सिर्फ। यहाँ कॉमर्स में हम हरियाणा में आठवीं नंबर पे थे। ये आठवां स्कूल था जो कॉमर्स के क्षेत्र में बहुत अच्छा काम कर रहा था। कितने सीए, कितने बैंक मैनेजर्स गवर्नमेंट बैंक में, एमएनसी में मैनेजर्स। और 2010 के बाद जैसे मैंने बताया कि साइंस शुरू हो गया था और साइंस में एम्स में हमारे बच्चे ने एडमिशन लिया है कि नहीं। उसके अलावा आईआईटी, एनआईटी और कमीशन में भी हमारे बच्चे आए। तो ओवरऑल तो ये है कि हर फील्ड में Royal Public School अपने आप में एक पहचान बना रहा। और अब हमारे स्टूडेंट साइंस में रिसर्च में भी जा रहे हैं, इंटरनेशनल लेवल पर भी रिसर्चर हैं हमारे, तो बड़ी खुशी होती है और बच्चों को भी प्रेरणा मिलती है। और जो बच्चे ब-, अच्छा करते हैं उनको हम प्रोत्साहित करते हैं। अभी पिछले दिनों 26 जनवरी पर हमने एक बच्ची को बुलाया जो, जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है उसमें gold medallist, JNU Jawaharlal Nehru university की गोल्ड मेडलिस्ट है एमएससी में। और इसके अलावा यूपीएससी में भी हमारे बच्चे निकल रहे हैं, तो, तो बड़ी खुशी होती है।
चलिए इस आगे बढ़ते हैं कार्यक्रम में। अब हमारे साथ स्कूल की वाइस प्रिंसिपल मैम हैं कल्पना चौहान, अब उनसे बात करते हैं।
शिक्षा का जो मुख्य उद्देश्य है बच्चों को शिक्षित करने के साथ साथ विभिन्न क्षेत्रों में उनके अंदर स्किल डेवलप करना है। इसके लिए स्कूल में अटल लैब और आईटी का है और साथ में बच्चों के लिए आर्ट एंड क्राफ्ट है और बच्चों के अंदर संस्कृति विकास के लिए समय समय पर स्कूल में अलग अलग प्रकार के सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन किया जाता है।
जिस विषय पर हम बात कर रहे हैं उच्च शिक्षा के विभिन्न आयाम, उसको आप किस तरह से डिस्क्राइब करेंगे और यहाँ पर इतने सारे बच्चे बैठे हैं उनको किस तरीके से आप आज मोटिवेट करना चाहेंगे?
उच्च शिक्षा के विभिन्न आयाम, multiple platform of higher education, skill education, vocational courses, इन सब के बारे में हम थोड़ा-थोड़ा डिटेल डिस्कस करेंगे।
इस प्रोग्राम के दौरान सभी पैनलिस्ट अपनी अपनी बात रखेंगे और उन सबको ध्यान से सुनते हुए आपके मन में जो भी क्वेश्चन फॉर्म होता है तो मेरा अनुरोध रहेगा कि आप क्वेश्चन ज़रूर पूछें, ताकि यहाँ बैठे हुए आप ही नहीं, देश के कोने-कोने में जो बच्चे बैठे हैं उनके भी क्वेश्चंस की क्वेरीज क्लियर हो जाएं और वो भी समझ पाएँ कि अच्छा, मैं इस सब्जेक्ट से ऐसे पढ़ रहा हूँ, मैं इस सब्जेक्ट के साथ ये कॉम्बिनेशन लेता हूँ, तो मैं इस तरीके का कैरियर ऑप्शन बना सकता हूँ। तो आप लोगों के क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेंगे बाकी जितने भी दर्शक सुनने वाले हैं उनके लिए। तो आप अपना क्वेश्चन ज़रूर पूछें। मैडम ने जैसे कहा कि हम लोग स्किल एजुकेशन, अटल लैब के बारे में भी उन्होंने थोड़ा सा जिक्र किया। हमें पता है कि हम लोग स्किल एजुकेशन बचपन से ही लेते आए हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वो रिकॉग्नाइज नहीं होती या उसको उस तरीके से वैल्यू नहीं होती। अगर मैं आपसे कहूँ कि आप में से इतने सारे बच्चे यहाँ बैठे होंगे जिनको ड्राइविंग आती है, वो आपकी स्किल डेवलप हुई धीरे धीरे और आप एक्सपर्ट हो गए। लेकिन जब हम बात करते हैं कि स्किल को हम वैल्यू कैसे दें, उसकी वैलिडिटी कैसे होगी, तो एक ऑथोराइज सर्टिफिकेट, डिप्लोमा की कहीं ना कहीं हमें आवश्यकता होती है। अगर आपके पास स्किल है, लाइसेंस नहीं है, तो आप इलीगली आप ड्राइव कर रहे हैं। लेकिन जब आप उस एज ग्रुप में फॉल करते हैं और आपके पास लाइसेंस आ जाता है तो आप उस चीज़ को एंजॉय कर सकते हैं। आपने देखा होगा कि जब भी आप इधर उधर क्रॉस करते हैं तो एक माइंड में एक डर रहता है कि अगर ट्रैफिक पुलिस कहीं मिल गई तो हम लोगों को रोक लिया जाएगा और चालान कटेगा। तो स्किल तो डेवलप हो गई, बट आप उस एज ग्रुप में फॉल नहीं करते जहां आपको एक सर्टिफिकेट, एक लाइसेंस मिल जाए। ऐसे ही बहुत सारी स्किल्स हैं। घर में आप छोटे छोटे टूल्स, घर में कोई छोटी चीज़ टूट गई, आप उसको ठीक करते हैं, स्क्रू ड्राइवर लेंगे, प्लास लेंगे, आप उससे प्लकर वगैरह से चीज़ें ठीक करने की कोशिश करते हैं, तो वो आपकी स्किल से तो डेवलप हो रही है। स्कूल में आप आते हैं, स्कूल में आप अटल लैब में जाते हैं, रोबोटिक लैब है, आप वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें बनाते हैं, मशीन एजुकेशन के बारे में आप सीखते हैं, रोबोट कैसे काम करेगा, उसकी फंक्शनिंग क्या है, उसकी मैन्युफैक्चरिंग कैसे होती है, वो बहुत सारी चीज़ें आप सीख रहे हैं। होम साइंस में गर्ल्स बॉयज़ बहुत सारी चीज़ें इससे रिलेटेड सीखते हैं कि आप अगर शेफ बनना चाहते हैं तो आपकी जर्नी कैसे स्टार्ट होगी। तो स्किल किसी भी फील्ड में हो, आप ये चीज़ ध्यान रखें कि आपका इंटरेस्ट क्या है, उसको आप इंजॉय करके अपना कैरियर ऑप्शन बना सकते हैं या नहीं बना सकते हैं, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें। Multiple platform of higher education, skill education और वोकेशनल कोर्सेज। तो थोड़ा सा मैं आप लोगों को ब्रीफ कर देता हूं कि मल्टीपल प्लेटफॉर्म से मतलब क्या है।
आप लोग देखते होंगे कि हम लोग स्कूल के बाद में डायरेक्ट कॉलेज एडमिशन लेते थे। डिस्टेंस एजुकेशन, ऑनलाइन लर्निंग, ये भी हमारे कुछ ऑप्शंस में से हैं जिसके थ्रू हम आप, आप अपनी हायर एजुकेशन कंप्लीट कर सकते हैं। सबसे पहले माइंड में एक आता था कि डिस्टेंस एजुकेशन क्या हमारे लिए बेनिफिशियल है या उसकी कोई वैल्यू है, या जो बच्चा स्टडी में स्लो है, वीक है, वही बच्चा इस तरीके के कोर्सेज कर रहा है। तो ऐसा कुछ नहीं है। एक तो मैं आप लोगों को क्लियर कर दूं कि अब हमारी यूजीसी से सभी कोर्सेज को इक्विवेलेंट मान्यता है कि अगर आप डिस्टेंस से पढ़ेंगे तो भी आपको वही वैल्यू मिलेगी और आप रेगुलर कॉलेज कर रहे हैं तो भी आपको वही वैल्यू मिलेगी। इसके बेनिफिट्स क्या होंगे, क्यों करना चाहिए, इससे हम आने वाले टाइम में क्या चीज़ अचीव कर सकते हैं, इन चीज़ों पे हम ज़रूर बात करेंगे। तो आप लोग इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें कि जब आप प्रोग्राम को सुन रहे हैं, जैसे अभी हम लोगों ने डिस्कस किया कि आप अपने क्वेश्चंस ज़रूर ध्यान रखें और ध्यान से सुनेंगे तो क्वेश्चन बना पाएंगे। और अगर आपका माइंड फिजिकली आप यहाँ पे हैं और मेंटली आप कहीं और हैं तो शायद आप क्वेश्चन भी फॉर्म नहीं कर पाएंगे। और ये प्लेटफॉर्म आप लोगों को सौभाग्य से मिला है कि आप इसके माध्यम से अपनी क्वेरीज क्लियर कर सकते हैं और दूसरे लोगों को भी हेल्प कर सकते हैं कि वो क्वेश्चन देश के कोने-कोने तक पहुंचे।
सब्जेक्ट चॉइस की अगर मैं बात करूं तो बच्चों में बड़ा इस चीज़ को लेके कन्फ्यूजन होता है। कई बार दो सब्जेक्ट्स भी उनको अच्छे लगते हैं तो उन्हें लगता है कि इसके साथ हम ये भी पढ़ सकते हैं, आ, क्या यही सब्जेक्ट को लेके हमें आगे करियर में फोकस करना है, आगे बढ़ना है। तो इस तरह का जो कन्फ्यूजन होता है बच्चों में बहुत ज़्यादा होता है। तो इस पर हम बात करते हैं। हमारे साथ है miss Ketaki Kaushik, subject expert हैं कॉमर्स। चलिए उनसे बात करते हैं।
तो सबसे पहले जो भी स्टूडेंट जो दसवीं के छात्र हैं, मैं उनको ये बताना चाहती हूँ कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है that commerce is less than science. ऐसा पहले हुआ करता था, काफ़ी लोग बोलते थे, लेकिन अब मैं इस बात को पूरा झुटलाती हूँ कि ऐसा कुछ नहीं है। जो स्टूडेंट्स कॉमर्स ऑप्ट करना चाहते हैं तो कॉमर्स एक ऐसी स्ट्रीम है जो आपके व्यापार से रिलेटेड है। कॉमर्स का अगर असल मायने में मतलब है तो वो है व्यापार। अब व्यापार से रिलेटेड जो कॉमर्स है उसमें आपको तीन सब्जेक्ट्स जो हैं मेन पढ़ाए जाते हैं, that is economics, accounts and business studies. ये तीनों ही जो सब्जेक्ट्स हैं, इन सब्जेक्ट्स को पढ़ना एक स्टूडेंट लेवल पे वो ज़रूरी इसलिए है क्योंकि वो ये बेसिक जान सकें सबसे पहला कि देश और देश की जो अर्थशास्त्र है वो कैसे ऑपरेट करता है। बिज़नेस स्टडीज़ जैसे जब हम पढ़ते हैं तो उसमें हम बिज़नेस लॉज के बारे में पढ़ते हैं, कैसे आपका बिज़नेस जो है गवर्न होता है, एडमिनिस्टर होता है, ऑर्गेनाइज होता है, हम उसके बारे में जानते हैं। अकाउंट्स की अगर हम बात करें तो हम जान रहे हैं असल में कि पैसे का लेन देन कैसा होता है। वो पैसे का लेन देन चाहे एक दुकान पे हो या फिर इकॉनमी में हो, उसके बारे में हमें जानकारी मिलती है। ये जो सारी जानकारियाँ हैं ये हम पढ़ते हैं कॉमर्स के अंदर। इसलिए अगर कोई छात्र जो है वो कॉमर्स ऑप्ट करना चाहता है तो उसके लिए ये तीनों सब्जेक्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन तीनों सब्जेक्ट्स की अपनी अपनी विशेषताएं हैं और बच्चों अपनी पसंद के अनुसार किसी भी सब्जेक्ट में इन फ्यूचर एक्सपर्टीज़ जो है वो गवर्न करते हैं। अगर किसी बच्चे को इकोनॉमिक्स पसंद है तो वो आगे जाके जो है इकोनॉमिक ऑनर्स कर सकता है, उसके बाद एमए कर सकता है, उसमें उसी में पीएचडी भी कर सकता है। Similarly goes with the business students also. Business studies में भी है कि आप बीकॉम करें, उसके बाद अगर आपको सीए बनना है, आपको सीएस uh, की तैयारी करनी है, तो ये जो सारी तैयारियां हैं ये सब के लिए सबसे पहले एक स्टूडेंट को कॉमर्स ऑप्ट करनी है और इन सारे सब्जेक्ट्सों के बारे में अच्छे से जानकारी लेनी है।
अगर मैं साइंस के बारे में बात करूं तो साइंस के लिए हमारे साथ बैठी हुई हैं सब्जेक्ट एक्सपर्ट नीलम मैम, तो उनसे बात करते हैं कि इस टॉपिक पर वो थोड़ा सा और स्टूडेंट्स को इलेबोरेट करें।
जैसे टेंथ के बाद हमें कौन सी स्ट्रीम लेनी है, कॉमर्स में जाए, ह्यूमैनिटीज़ में जाए या साइंस में जाए। हर बच्चे के पेरेंट्स को टेंशन होती है इस चीज़ के लिए। जैसे कि अगर मैं साइंस के बारे में बात करूं, हमारे पास साइंस में दो स्ट्रीम्स होती हैं, एक होता है non medical and second one is medical. Non medical में हमारे पास सब्जेक्ट होते हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, जो कि हमारे मेन सब्जेक्ट होते हैं। एंड मेडिकल में हमारे पास होते हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री प्लस बायो। एक को मेडिकल में आता है, एक नॉन मेडिकल में आता है। और सबके पास ये होता है कि अच्छा मेडिकल लिया है हमने तो सिर्फ हमारे पास ऑप्शन क्या है, M B B S, B M S, nursing etcetera. अगर हमने नॉन मेडिकल लिया है तो हमारे पास ऑप्शन क्या आते हैं, इंजीनियरिंग, ठीक है। ये सबके पास होते हैं ऑप्शंस, लेकिन इन ऑप्शंस के अलावा भी हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल किसी बच्चे को फिजिक्स ज़्यादा अच्छी लग रही है केमिस्ट्री कंपैरेटिवली, तो इन फ्यूचर वो आगे जाके क्या पढ़ेगा, फिजिक्स पढ़ेगा। तो फिजिक्स के हिसाब से उसके पास करियर ऑप्शंस होंगे। जैसे रिसर्च एंड डेवलपमेंट का, जैसे सर ने ही बताया था कि हमारे बच्चे रिसर्च में जा रहे हैं आगे, तो रिसर्च एंड डेवलपमेंट में होता है, बिजनेस लॉ में भी होता है हमारे पास, एग्रीकल्चर फील्ड में भी यूज़ हो जाती हैं चीज़ें, मिलिट्री में भी हमारे पास यूज़ होते हैं, इतने सारे इक्विपमेंट्स होते हैं हमारे पास, वेपन्स वगैरह होते हैं, उनके लिए भी हमें क्या पढ़नी पड़ती है, फिजिक्स ही।
एंड अगर हमारे पास केमिस्ट्री है, जिसका ब-, किसी बच्चे का इंटरेस्ट है केमिस्ट्री के अंदर, तो केमिस्ट्री में भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं, जैसे बायोकेमिस्ट वाला ऑप्शन आ जाता है, जियो केमिस्ट वाला ऑप्शन आ जाता है, हमारे पास माइक्रो ऑर्गेनिज्म से रिलेटेड कोई स्टडी करनी है उसका ऑप्शन होता है, लैब असिस्टेंट्स के हमारे पास ऑप्शंस होते हैं। और अगर बायो स्पेसिफिकली बायो में अगर मैं बात करूं तो बायोलॉजी के लिए के अंदर भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं, या जियो केमिस्ट में भी या बायोकेमिस्ट में भी हमारे पास ऑप्शंस आते हैं। तो एक पर्टिकुलर एरिया, जैसे हमने अब माइंडसेट बना रखा है, अच्छा नॉन मेडिकल है तो हम सिर्फ इंजीनियरिंग जाएंगे, या मेडिकल है तो हमारे पास मेडिकल फील्ड ही है, उसके अलावा बहुत सारे ऑप्शंस हैं।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमारे साथ यहाँ पर है subject expert of humanities doctor Rekha ma'am, उनसे बात करते हैं, उनसे जानते हैं कि जब हम अलग-अलग सब्जेक्ट चॉइसेस की बात करते हैं तो किस तरह के चैलेंजेस बच्चे फेस करते हैं ह्यूमैनिटीज़ में।
आज मैं आपको बताऊंगी कि हम लोगों को क्या-क्या प्रॉब्लम्स होती है जब हम जो सब्जेक्ट जो चॉइस करते हैं। प्रॉब्लम ये है, हर एक बच्चे की आईक्यू लेवल होता है वो डिफरेंट डिफरेंट होता है। बहुत सारे बच्चों का जो आईक्यू लेवल है वो बहुत अच्छा होता है, कुछ का बहुत कम होता है। बट हमें प्रॉब्लम आती है, हम सब्जेक्ट चूज़ नहीं कर पाते अपने अकॉर्डिंगली। कई बार पेरेंट्स फोर्स करते हैं बच्चों को कि नहीं आपको साइंस ही पढ़नी है, बट क्या हर एक बच्चा साइंस डॉक्टर बन सकता है, हर एक बच्चा इंजीनियर बन सकता है? नहीं, ऐसा नहीं होता। उन सब की जो आईक्यू लेवल है उसके अकॉर्डिंग हमें जो है अपना सब्जेक्ट चूज़ करना चाहिए। कई बार बच्चे बहुत अच्छा लिख पाते हैं, वो अपने आप को एक्सप्रेस बहुत कर, अच्छा कर पाते हैं, तो हमें कौन सा स्ट्रीम लेना चाहिए? ह्यूमैनिटीज़। ह्यूमैनिटीज़ एक ऐसा स्ट्रीम है जो बहुत वास्ट है। आप लोगों ने अभी दो तीन चीज़ें ही देखी होगी उसमें, geography, history, civics, political science, but इसके अलावा भी ह्यूमैनिटीज़ में बहुत ज़्यादा जो है सब्जेक्ट्स आते हैं, जैसे साइकोलॉजी हो गई, फिलोसफी हो गई, आपका political, history, geography, civics and बहुत इसके अलावा भी आपका होम साइंस भी इसमें आता है, ह्यूमैनिटीज़ में आता है। तो आप लोगों को देखना है कि अगर आपका इंटरेस्ट, आपका, आप जब पढ़ते हो टेंथ तक, तब आपके पास जो है तीन सब्जेक्ट्स आते हैं, साइंस, मैथ्स और एसएस। एसएस में आपको जो है तीन, आ, इसको जो डिवाइड अगर हम करें तो geography, civics, political science, is economics is also come, economics भी इसी में ही आता है। तो आपको पता चल जाएगा कि हमारा इंटरेस्ट इस सब्जेक्ट में है, और अगर, अगर आपका इस सब्जेक्ट्स पे इंटरेस्ट है तो I think कि आप जो है इसको बहुत इस, इस फील्ड में जाके आप बहुत हाई लेवल पर जा सकते हो। आ, कई बार होता है बच्चे साइंस ले लेते हैं और बाद में जाके उन्हें रियलाइज़ होता है कि वो साइंस स्ट्रीम में कुछ नहीं कर पाएंगे, तो उन्हें क्या आ, बनना होता है, आईएएस अफसर बनना होता है, यूपीएससी क्लियर करना होता है। तो उसके लिए आप आ, कौन सा सब्जेक्ट लोगे?
अगर आप जो है उसमें एसएस के सब्जेक्ट्स लोगे तो आप उसमें जो है बहुत अच्छा कर पाओगे, क्योंकि क्या होता है फिर बाद में बच्चे चेंज करते हैं और जब बाद में चेंज करते हैं तो उन्हें बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती है, क्योंकि आपका जो बेस है वो आपका इलेवेंथ क्लास से स्टार्ट हो जाता है बनना, उसमें वो आपको सारी चीज़ें उसमें जो है बहुत डिस्क्राइब करते हैं। बट अगर आप लास्ट में पढ़ते हो तो आपको प्रॉब्लम आती है। और यही प्रॉब्लम है कि जो यूपीएससी और जो आईएएस अफसर बनते हैं वो 90% जो बच्चे होते हैं वो ह्यूमैनिटी स्ट्रीम से होते हैं। तो इसलिए जो है आपने अपने को, अ, कई बार पेरेंट्स भी कहते हैं कि नहीं अगर हम आर्ट्स लोगे तो आप कुछ नहीं कर सकते हो, बट ये जो धारणा है वो टोटली गलत है, क्योंकि आप ह्यूमैनिटी सब्जेक्ट्स लेने के बाद आप इतना कुछ कर सकते हो, होटल मैनेजमेंट कर सकते हो, जोग्राफर बन सकते हो, जीआईएस बन सकते हो, आप ज्योग्राफी लेके आप मौसम विभाग में जा सकते हो, आप हिस्टोरिकल बन सकते हो, आप रिसर्च में जा सकते हो, और you also done PhD, आप पीएचडी भी कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ साइंस के बच्चे ही आगे बढ़ सकते हैं या कॉमर्स के बच्चे भी आगे बढ़ सकते हैं। हर एक बच्चा, बस आप में कैपेबिलिटी अपने आप को शो करनी है, आपकी कैपेबिलिटी को आपको निखारना है कि हमारी कैपेबिलिटी क्या है। इसीलिए जो है अपनी कैपेबिलिटी को देखो, पहले आप सर्च करो कि हम किस फील्ड में अच्छा कर सकते हैं, हमें क्या बनना है। पहले अपना डिसाइड, गोल डिसाइड करो। जैसे कि सर ने भी बोला था कि अगर आप अपना गोल डिसाइड करोगे कि हमें अपनी लाइफ में क्या बनना है, तो ही आप जो है उसके अकॉर्डिंग अपने जो सब्जेक्ट्स है वो चूज़ करो। और सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन होना बहुत ज़रूरी है, वो मैं आपको बाद में बताऊंगी कि सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन किसके साथ क्या लें, ताकि जो है आप अपनी लाइफ में और आगे बढ़ सकते हो।
बच्चों में एक चीज़ को लेकर मैंने देखा है बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होती है हायर स्टडीज़ में, स्पेशली वोकेशनल कोर्सेज चूज़ करें या फिर रेगुलर कोर्सेज। तो आप क्या सजेस्ट करते हैं बच्चों को, किस हिसाब से इस चीज़ के बारे में आप उनको सजेशंस देते हैं उनको?
अल्टीमेट गोल हमारा क्या है? लाइफ में सक्सेस होना। और हम सक्सेस कैसे होंगे ये डिसाइड हमने कर लिया। जब हम लोग टेंथ पास आउट करते हैं तो हम अपनी स्ट्रीम सेलेक्ट करते हैं। स्ट्रीम सिलेक्शन के साथ हमारा गोल फिक्स हो जाता है कि मुझे अब ये बनना है। अब बात आती है कि आप ट्वेल्थ पास आउट करने के बाद कौन से मोड में जाएंगे। आप रेगुलर एजुकेशन में जाना चाहते हैं या आप अपने वोकेशनल कोर्सेज में जाना चाहते हैं। वोकेशनल कोर्सेज जो आपको रेडी टू वर्क बनाते हैं, जिसमें आपकी प्रैक्टिकल नॉलेज ज़्यादा होती है। तो आपको ये डिसाइड करना है कि आप ग्रेजुएट तो हो रहे हैं, लेकिन ग्रेजुएट क्या आप सिंपल ग्रेजुएट हो रहे हैं? मान लीजिए आपने बीकॉम किया, बीएससी किया या बीए किया, या आपने कोई ऑनर्स सब्जेक्ट किया, उसके बाद आपकी हायर एजुकेशनल गोल तो अचीव हुआ कि आप ग्रेजुएट हो गए, बट क्या आपके पास कोई स्किल डेवलप हुई साथ साथ, आप प्रोफेशनली साउंड हुए? ये चीज़ आपको ज़रूरी है देखने की। तो इसमें आपके bachelor of vocational courses, जैसे आप लोगों की बीकॉम, बीए, बीएससी है, उसी तरीके से बैचलर ऑफ वोकेशनल कोर्सेज भी आपके साथ हैं, वो आप कर सकते हैं। उसमें बेटर ये है कि आपके पास 70% प्रैक्टिकल नॉलेज और 30% आपकी थ्योरेटिकल नॉलेज, तो जिससे करके लर्निंग बाय डूइंग करके सीखना है। तो जहां आप तीन साल में एक ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रहे हैं और आपको बुकिश नॉलेज हुई और एक आपने नॉलेज ली, प्रैक्टिकल भी किया आपने और आप एक्सपर्ट हो गए, तो आप रेडी टू वर्क हैं। आप किसी भी इंटरव्यू में जाते हैं, किसी इंडस्ट्री में आप, इन, आप अप्लाई करते हैं, तो डेफिनेटली दोनों के रिज्यूमे में एक अंतर नज़र आएगा कि एक ट्रेंड है, एक स्किल्ड है और एक आपका ओनली उनके पास लिटरेचर की नॉलेज है, वो सब्जेक्टिव पढ़ के आए हैं। तो आपको प्रायोरिटी मिलेगी आप अगर स्किल्ड हैं तो। हम लोग एक छोटा सा एग्जाम्पल हम ऑब्जर्व कर रहे थे मॉर्निंग में कि जहाँ स्किल्स डेवलप होती हैं तो हम लोग जब प्रैक्टिकल करते हैं तो हमारे साथी थोड़ा सा सुबह इस बात का एग्जाम्पल दे रहे थे कि भाई आप अगर काम को करते हैं, क्योंकि वो रेगुलरली उस चीज़ की कनेक्टिविटी, हमारे सिस्टम्स वगैरह लगाना, ये करना, तो वो सारा रेगुलरली कर रहे हैं। लेकिन अगर उनके अटेंडेंट साथ में कोई काम कर रहे हैं और उनसे मिस्टेक हो जाती है तो क्यों? क्योंकि उन्होंने कभी उसको प्रैक्टिकली नहीं किया। जब वो प्रैक्टिकली एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार करेंगे तो डेफिनेटली वो उस काम को कर लेंगे। तो अगर आप स्किल्ड हैं, वोकेशनल कोर्सेज आपने साथ किया है, आपने ग्रेजुएशन उस फील्ड में किया है, तो आपको प्रायोरिटी मिलेगी और आप उसमें बेहतर कर पाएंगे। क्योंकि ज़्यादातर हमारा बिलीव यही होता है कि हम करके सीखें। आपके स्कूल में भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं, आप लैब में जाते हैं तो लैब में आप अपने कोई भी प्रैक्टिकल है वो करके देखते हैं, तो आप इंजॉय करते हैं उस मोमेंट को कि आपने ये केमिकल का आपने कॉम्बिनेशन सेट किया तो इससे ये बना, या आपने ये टूल्स यूज़ किए तो आपने इस रोबोट को तैयार किया। तो इस तरीके की चीज़ें जब आप करके सीखते हैं किसी भी फील्ड में, चाहे वो आपका फैशन डिज़ाइनिंग का लगा लीजिए, चाहे आपका हेयर ड्रेसर का लगा लीजिए, ड्रेस डिज़ाइनिंग का लगा लीजिए, या आप अपने कंप्यूटर फील्ड में लगा लीजिए। एक बच्चा रेगुलर उसने बीसीए किया और वो सब्जेक्टिव साउंड हो गया, और एक बच्चा बीसीए कर रहा है और उसने साथ-साथ अपनी प्रैक्टिकल नॉलेज भी ली है। अगर हम लास्ट में किसी बच्चे को सिस्टम पे बिठाएंगे तो आप और हम इस बात को समझ सकते हैं कि जो बच्चा तीन साल से एजुकेशन के साथ-साथ प्रैक्टिकल नॉलेज ले रहा है वो फ्रीक्वेंटली उस काम को करना शुरू कर देगा बशर्ते जिसने बीसीए प्लेन किया है, वो बुकिश नॉलेज लेके आया, उसके पास प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं है, तो वो सिस्टम को बहुत जल्दी अडॉप्ट नहीं कर पाएगा। सिस्टम पे उसकी जो फ्रीक्वेंसी होगी काम की वो थोड़ी सी स्लो होगी। तो ये आपकी चॉइस है कि आप टेंथ के बाद अपना स्ट्रीम सेलेक्ट करते हैं, उसके बाद सब्जेक्ट्स का सिलेक्शन आपका हो जाता है, कैरियर गोल आपका सेट हो जाता है। हायर एजुकेशन में जब आप जाते हैं तो आप दोनों में से चॉइस कर सकते हैं कि आप उस कोर्स से आप ग्रेजुएशन करना चाहते हैं रेगुलर मोड से या आप अपना वोकेशनल से।
तो आज हमने बात कर ली सब्जेक्ट चॉइसेस आखिर किस तरीके से हमें करनी चाहिए, वोकेशनल कोर्सेज हमारे लिए किस तरह से आ, हमारे करियर के लिए आ, साबित हो सकते हैं, अच्छा स्किल्ड डेवलपमेंट कितना ज़्यादा ज़रूरी है। ये सब सारी चीज़ें हम आपको इसलिए बता रहे हैं ताकि आपके मन में जो क्वेश्चंस है ना बच्चों, वो बच, आपके क्वेश्चंस दूर हो सके। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात जो कि इस सारे डिस्कशन से सर मुझे निकल कर आई कि टारगेट बच्चों का क्लियर होना चाहिए, पेरेंट्स के साथ बैठकर उन्हें बात करनी चाहिए, पेरेंट्स की इन्वॉल्वमेंट बच्चों के साथ होनी चाहिए ताकि वो सिर्फ अपनी इच्छा बच्चों पर ना थोपें, बच्चे क्या कर सकते हैं, उनका ड्रीम क्या है, उनका कैलिबर क्या है, क्षमता क्या है, उसके हिसाब से उनका करियर आगे डिसाइड करना चाहिए।
मैं एक चीज़ जोड़ना चाहूँगा इसमें, जैसे आपने कहा कि पेरेंट्स किसी चीज़ को थोपे ना, तो हम कहीं ना कहीं एकमात्र पेरेंट्स को ही ब्लेम ना करें। जैसे मैंने पहले भी कहा है कि हमने, आपने और आपके पेरेंट्स ने जो सपना देखा वो मिलके देखा और उस चीज़ की आप हामी भरते रहे कि हाँ मुझे ये बनना है, मुझे ये बनना है, ये मैं बनूंगा। लेकिन कहीं किसी मोड़ पे आके जब आपको ये लगा तो आप भी ओपन अप हों, अपनी बातें रखें। क्योंकि जब हम लोग फिफ्थ सिक्स स्टैंडर्ड में होते हैं तो हमारा ग्रेजुअली सारी शेयरिंग पेरेंट्स के साथ होती है। आप स्कूल से गए, आप वन टू वन बातें अपने पेरेंट्स के साथ, जेनुअनली अपनी मदर के साथ सारी बातें रखते हैं कि आज क्लास में ये हुआ, हमने ऐसे लंच किया, हमने उस बच्चे को ऐसे परेशान किया। बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप डिस्कस करते हैं। सिक्स टू एट्थ का एक स्लैब ऐसा आता है कि जिसमें आप थोड़ा सा पीयर ग्रुप की तरफ इंक्लाइंड हो जाते हैं, तो उस तरीके से आपकी थोड़ी सी शेयरिंग पेरेंट्स के साथ कम हो जाती है। वो गैप जो धीरे धीरे आप लोग जनरेट करते जा रहे हैं, उस गैप को आपको फिल करना है। जब आप नाइन टेंथ में आते हैं तो आप लोग बिल्कुल ही इस लेवल पे आ जाते हैं कि नहीं, मैं कैपेबल हूँ, मैं अच्छा और बुरा सोच सकता हूँ, मैं समझदार हूँ और मैं अपने डिसीजन ले सकता हूँ। वहाँ से आपकी प्रॉब्लम शुरू होती है कि आप अपने पेरेंट्स के साथ में हेल्दी डिस्कशन नहीं कर पाते। तो इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें कि आप बड़े हो रहे हैं, फिजिकली बड़े हो रहे हैं, बट एक्सपीरियंस उनके पास ज़्यादा है। वो आपको लाइफ गोल के बारे में बहुत सारे ऑप्शंस बता सकते हैं या आपको कहीं ऐसे काउंसलर के साथ कनेक्ट कर सकते हैं जो आपके लिए हेल्प करें। तो पेरेंट्स एकमात्र मैं ये कहूँगा कि वो नहीं है। हम लोग बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स पे एक ही बात कहते हैं कि पेरेंट्स को समझना होगा। तो ये चीज़ें काफ़ी सालों से चलती आ रही हैं। हम पेरेंट्स की रिक्वेस्ट भी हम पेरेंट्स की तरफ रखते हैं कि भाई आप समझें, आप समझें, लेकिन उस समझने से पहले हमें अपने बच्चों को भी मजबूत करना होगा कि वो भी अपने मन की भावनाएं रखें कि वो क्या करना चाहते हैं। अगर मैं कहूँ कि मैं एक डॉक्टर हूँ और मेरे पास पेशेंट आया और पेशेंट आके वो खड़ा हो गया, अब मुझे उसका ट्रीटमेंट करना है, तो हाउ इट इज़ पॉसिबल, मैं उसका ट्रीटमेंट कैसे करूँ? उन्होंने कुछ मुझे बोला नहीं, बताया नहीं, उनके साथ क्या प्रॉब्लम है, तो मैं सॉल्यूशन कैसे दूंगा? तो सॉल्यूशन के लिए ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि आप बोलें अपने मन में जो भी भाव है, डरने की ज़रूरत नहीं है, शाय फील करने की ज़रूरत नहीं है। ऐसा बिल्कुल ना माने कि मैं ऐसा बोलूं तो शायद मेरे माँ बाप का मन टूट जाएगा, वो दुखी हो जाएंगे कि अच्छा हमने तो समाज में ऐसे ऐसे बोल दिया, सोसाइटी में ऐसे बोल दिया, रिलेटिव्स को ये बोल दिया, वो तो ये करने वाली है, ये करने वाला है। सो ये सारे जो एडिशनल बर्डन्स हैं इनको थ्रो कर दीजिए और बिल्कुल रिलैक्स में अपने पेरेंट्स के साथ करिए, क्योंकि वीकनेस स्ट्रेंथ आपकी है, फाइनली डिसीजन आपने लेना है, मेहनत आपने करनी है, गोल अचीव आपने करना है, तो आप उतना ही बर्डन लें जिससे आप बहुत हेल्दी वे में अपनी लाइफ को ग्रो कर सकें। तो अननेसेसरी बर्डन अपने माइंड में बिल्कुल ना रखें।
दर्शकों, अब यहाँ पर वक्त हो गया है आप सभी से इजाज़त लेने का। फिलहाल वक्त ने इशारा कर दिया है, लेकिन इस कार्यक्रम को हम कल एक बार फिर से आगे बढ़ाएंगे, तो उम्मीद है कि आप हम सभी के साथ एक बार फिर से जुड़ेंगे। नमस्कार।
पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।